दोस्तों आज बात करेंगे कैसे हम एक Basic Flash को natural light के साथ मिक्स करके मूडी पोर्ट्रेट सही कैमरा settings के साथ में, सही कंपोजिशन के साथ में, सही फ्रेमिंग के साथ में हम किस तरह से अचीव कर सकते हैं। अब इस तरह के जो मूडी पोर्ट्रेट्स हैं ये ज़्यादातर पोर्टफोलियो शूट्स में, पब्लिसिटी स्टिल्स में या कई बार जब हम एक्टर्स की प्रोफाइल या मॉडल्स की प्रोफाइल वाले फ़ोटो शूट करते हैं वहाँ पर काफ़ी काम आते हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूरा फ़ोटो शूट आप एंड तक ज़रूर देखिए। मैं आपको लाइव डेमो करके दिखाने वाला हूँ जिससे आपको समझ में आएगा किस तरह से सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन उसके पहले सिर्फ यही बात कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है so please do subscribe my channel, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत ही अच्छा, अच्छे अच्छे वीडियोस को बनाने की प्रेरणा भी मिलती है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आज मेरे साथ एक्टर काम कर रहा है आयुष्मान। अब आयुष्मान जो है आ, आप इसका जो अभी यहाँ पर थोड़ा मेकअप किया है उन्होंने, because हमने यहाँ पर थोड़ा सा मूडी पोर्ट्रेट्स के हिसाब से इनको एक करेक्टर दिया है, समथिंग जैसे पुष्पा का करेक्टर था, समथिंग लाइक that, वो वैसा कुछ कोशिश करी है करने की। एग्जैक्टली वो नहीं है बट आप कह सकते हैं कि थोड़ा वहाँ से इंस्पिरेशन हमने लिया है, थोड़ा फेस पे मिट्टी विट्टी लगा के उस तरह का रफ थोड़ा लुक दिया है। एक्चुअल जो लुक है आयुष्मान का वो आप देख पा रहे हो इस तरह से स्क्रीन पे। तो मेकअप के बाद जो अभी आयुष्मान कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर मैंने because Moody portraits है तो थोड़ा सा ड्रामा ऐड करेंगे, uh, थोड़ा लाइट के साथ प्ले करेंगे और थोड़ा शाम का वक्त है और natural light और flash को मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैंने एक godox एडी हंड्रेड प्रो छोटा सा flash जो है वो यहाँ यूज़ किया है और इसको हमने इस तरह से लाइट को थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करेंगे। बिल्कुल हार्ड लाइट में प्ले कर रहा हूँ, मैंने कोई भी light shaping tool, soft box कुछ भी आगे नहीं लगाया है, because मैं थोड़ा सा पोर्ट्रेट में मू, मू, जो मूडी पोर्ट्रेट्स हैं जिसमें थोड़ा ड्रामा है वो मैं उस तरह का करेक्टर चाह रहा हूँ। देखते हैं कि पिक्चर्स कैसे निकल के आती हैं। कैमरा settings की जहाँ तक बात है वो मैं आपको बता दूं, क्योंकि इस तरह के पोर्ट्रेट जब भी हम लेते हैं तो यहाँ पर कैमरा settings भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो मैं रॉ पे शूट कर रहा हूँ, एडोबी आर जी बी मैंने कलर स्पेस रखी है, वाइट बैलेंस जो है वो मैंने रखा है कुछ 5000 केल्विन पे। बाद में क्योंकि रॉ पे शूट कर रहे हैं तो मैं अपने थोड़ा पोस्ट में एडजस्ट कर दूंगा अपने हिसाब से। और मुझे लगा आइज़ में अगर कुछ कॉन्टैक्ट लेंस वाला इफेक्ट लेके आना है तो वो भी हम पोस्ट के अंदर बाद में कर सकते हैं, वो देखेंगे कैसे निकल के आते हैं। Let's take some pictures first, ताकि आपको समझ में आएगा कि इस तरह की मूडी पोर्ट्रेट्स हैं वो कितने अच्छे लगते हैं, कितने अलग तरीके के लगते हैं और आपकी फोटोग्राफी भी जो है वो थोड़ी एक्सपेरिमेंटल हो जाती है। Let's take some pictures first. Camera setting आप स्क्रीन के ऊपर देख ही पा रहे हैं। Very nice, hold it. तो आप थोड़ा सा ड्रामा पैदा करिए, लोकेशन ऐसी चुनिए जहाँ पर पिक्चर्स थोड़ी इंटरेस्टिंग बने। एक्सपेरिमेंट करिए, एक्सपेरिमेंट फेल होगा उससे चिंता मत करिए, बट एक्सपेरिमेंट करना ज़रूरी है। वन मोर, यस। अब यहाँ पर थोड़ा सा जगह चेंज किया है, पीछे थोड़ा सा सन भी सेट हो रहा है और यहाँ से लाइटर थोड़ा जलाने की बोलेंगे। छोटा flash है, मैंने थोड़ा लाइट फेस पर डालने की कोशिश की है, थोड़ा सा ड्रामा पैदा करने की कोशिश करेंगे, देखते हैं पिक्चर कैसे निकलती है। या रेडी? हम्म।
ये देखो, ये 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 थोड़ा शोल्डर, हाँ हाँ आगे। हम्म। अब एक बार मॉडल का पोजीशन और चेंज किया है जहाँ पे इनको थोड़ा सा पोस्ट करने में आसानी हो। यहाँ पे थोड़ा सा एक वॉच दिया हाथ में पुराना सा, थोड़े से रिंग्स हाथ में पहनाए हैं और थोड़ा सा करेक्टर देने की कोशिश नहीं, नहीं ऐसा नहीं, थोड़ा सा natural natural natural, yes yes yes. और यहाँ से हमने जो है फ्लैश फेस पे डालने का कोशिश किया है। मिनिमम जितना लाइट का रिक्वायरमेंट है उतना ही हम कोशिश करेंगे। और ये पूरा एक्सपेरिमेंटल शूट है तो आप जज मत करिए फोटोज़ अच्छी की बुरी हैं। I am just doing my bit, मैं कोशिश कर रहा हूँ थोड़े अच्छे पिक्चर्स मिले। चलिए लेते हैं पहला शॉट और देखते हैं किस तरह का हमें पिक्चर मिलता है यहाँ पे। लुक here camera, हाँ या वेरी नाइस। अब यहाँ आप देख रहे हैं हमने थोड़ा सा बीच में डाला है, घास के बीच में ब्राउन, थोड़ा इसको ब्लर करने की कोशिश करेंगे। और लाइट जो है जैसे मैंने बताया फ्लैश को हम बिल्कुल जब स्किन टोन थोड़ा अच्छा मिला है बस उतना ही ऐड कर रहे हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। थोड़ा लुक इधर, look up, look up, very nice. चलो वन मोर भाई, फेस पे हाँ ऐसे रख लाइट, थोड़ा वॉच ऊपर रखो, हाँ वॉच ऊपर थोड़ा, हम्म हम्म हाँ अभी उछालो वापस, चलो हम्म थोड़ा बीच में, बीच में, हाँ थोड़ा मोर एटीट्यूड, हाँ हाँ अभी उछालो, ये ऐसे डालो, हाँ हम्म हाँ उछालो अभी। तो यहाँ पर कुछ पिक्चर्स मैंने लिए जहाँ पर हमने थोड़ा पत्तों के साथ प्ले किया, प्रॉप्स के साथ प्ले किया, ताकि उसको बॉडी लैंग्वेज अच्छा मिले, लुक अच्छा मिले, थोड़ा सा अपने एटीट्यूड को थोड़ा सा और जो है मॉडिफाई कर सके। और ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो जो मूड है वो थोड़ा अलग-अलग हमें मिला। तो यहाँ पर ज़रूरत समझने की इस बात की है कि मॉडल का पर्सनैलिटी कैसा है, उसका फेस कैसा है, उसके हेयर कैसे हैं, फिर उसका आपने मेकअप किस तरह से किया है, किस तरह का अटायर उसने डाला हुआ है, प्रॉप्स क्या यूज़ की है, उस हिसाब से आप थोड़ा सा प्ले करिए। तो जैसा मैंने बताया ये एक कम्प्लीटली एक्सपेरिमेंटल वीडियो है जहाँ पर हमने थोड़े से मूडी पोर्ट्रेट्स को निकालने की कोशिश की है कैमरा settings के साथ और फ्लैश को इफेक्टिवली यूज़ करते हुए। तो इस तरह की फ़ोटोज़ जब आप लेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो photography है वो ना केवल इम्प्रूव होगी बल्कि आपको पता चलता है कि लाइट किस तरह से बिहेव करती है, लाइट का पैटर्न किस तरह से रहता है अलग-अलग टाइमिंग के ऊपर। इससे आपका flash photography पे अच्छा कमांड आएगा, बल्कि आपका कमांड जो है natural light और फ्लैश को कैसे मिक्स करना है उस पर भी काफ़ी अच्छा कमांड आएगा। ओवरऑल कहने का मतलब है कि लाइटिंग के ऊपर आपकी अच्छी पकड़ धीरे-धीरे होने लगेगी। अभी पिक्चर्स में ऐसा नहीं कह रहा कि बहुत ग्रेट है, बट मैंने कोशिश की है आ, जैसे एक बिगनर की तरह, और मैंने यहाँ बताने की सिर्फ ये कोशिश की है कि अगर आप प्रैक्टिस करेंगे अलग-अलग टाइमिंग के ऊपर, अलग-अलग लाइटिंग गियर्स के साथ में, अलग-अलग मॉडल्स के साथ में, डेफिनेटली आपको आपकी photography में काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलेगा, एक प्रोग्रेस देखने को मिलेगी। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। कमेंट करके बताइए अगर कोई सवाल हो इस वीडियो से जुड़े हुए, मैं उनके जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। Thanks for watching.